जय श्री राम। नवंबर महीना बहुत ही महत्वपूर्ण है क्योंकि इसमें आ रही है दीपावली, जो केवल एक पर्व नहीं है, यह महापर्व है। यह एक त्योहार नहीं है, यह त्योहारों की श्रृंखला है। तो इस त्योहारों की श्रृंखला का आप किस तरह से फायदा उठा सकते हैं, इसके बारे में संक्षिप्त में जानकारी देने जा रहा हूं आपको। सबसे पहले तो आपको यहां पे बता दूं, एक कुंडली प्रदर्शित की गई है। इस कुंडली में यह दिखाया गया है कि ग्रहों का गोचर नवंबर महीने में तुला राशि के लोगों के लिए दीपावली के आसपास किस तरह से रहेगा। तो अगर इसका विवेचन करें तो यह देखते हैं कि बुध शुक्र का लक्ष्मी नारायण योग बनने वाला है आपके लगन में, और यह कब बनने वाला है? यह बनने वाला है 17 नवंबर को, जब शुक्र का राशि परिवर्तन हो जाएगा। सूर्यदेव का राशि परिवर्तन होगा और सूर्यदेव आपके सेकंड हाउस में आएंगे 16 नवंबर को और मंगलदेव मार्गी हो जाएंगे 13 नवंबर को। यह कुछ ऐसे प्रयोग हैं जो आपको कुछ धन की समस्याओं से निराकरण जरूर देंगे, मगर फिर भी अगर आप चाहें कि आप कुछ ऐसा उपाय करें जिसके वजह से आपको कुछ पैसों का फायदा हो, कुछ धन लाभ हो, तो धनतेरस के दिन आपको एक उपाय जरूर करना चाहिए। और वह उपाय यह है कि आपको या तो चांदी या फिर पीतल का कोई भी बर्तन घर में खरीद के जरूर लाना चाहिए और लाके उसको बंद अलमारी में रख नहीं देना चाहिए, उसका इस्तेमाल करना चाहिए। अगर आप उसका इस्तेमाल करोगे तो आपकी धन संबंधी समस्याएं कम होनी शुरू हो जाएगी। दूसरा उपाय बता देता हूं। दूसरा उपाय यह है कि आपको अगर सात मुखी रुद्राक्ष कहीं से मिल जाए तो धनतेरस के दिन आपको यह जरूर खरीदना चाहिए और इसको विधिवत धारण भी करना चाहिए। अगर यह फलित हो जाता है आपको तो आपके ऊपर मां लक्ष्मी की असीम कृपा बनी रहेगी। साथ में दीपावली के दिन भी आपको एक उपाय जरूर करना चाहिए। वह उपाय यह है कि आपको माता लक्ष्मी जी को कमल का फूल दीपावली के दिन जरूर अर्पित करना चाहिए। अब बात करते हैं पारिवारिक मुद्दों की। पारिवारिक मुद्दों की अगर बात करें तो सूर्य केतु की युक्ति आपके सेकंड हाउस में बनने वाली है। यह एक तरह का ग्रहण योग है और गुरु और शनि का आपके फोर्थ हाउस पर इफेक्ट आ रहा है या युक्ति बनी हुई है। यह बनेगी 20 नवंबर को जब गुरु का राशि परिवर्तन हो जाएगा। तो इन सब बातों को देखते हुए अगर परिवार में किसी तरह की कोई दिक्कत चल रही है तो आपको एक उपाय जरूर करना चाहिए। वह उपाय यह है कि आपको भैया दूज के दिन अपने बहन के यहां पर जाके भोजन करना चाहिए और साथ में अपनी बहन को कोई लाल कलर की वस्तु जरूर गिफ्ट में देनी चाहिए, या फिर लाल हो या फिर पीली हो, इन तरह दोनों की वस्तु आप जरूर भेंट कर सकते हैं। साथ में अगर आपको किसी तरह की स्वास्थ्य संबंधी दिक्कत आ रही है तो और आपको कोई आकस्मिक इस तरह से होता है ना, कई बार कोई आकस्मिक डील हो रही होती है जिससे बहुत ज़्यादा फायदा हो रहा होता है और वो नहीं हो पाता। अगर इस तरह की समस्या से भी आप परेशान हैं तो आपको कोई ब्लैक कलर की चीज़ या कोई इलेक्ट्रॉनिक का आइटम अपनी सिस्टर को जरूर गिफ्ट देना चाहिए, जिससे आपका भाग्य भी बलवान होगा। और भाग्य को बलवान करने के लिए आप एक और उपाय कर सकते हैं, और यह उपाय कर सकते हैं आप गोवर्धन पूजा के दिन। गोवर्धन पूजा के दिन आपको गाय की पूजा करनी चाहिए तथा साथ में गाय को हरी घास भी देनी चाहिए, जिससे आपका भाग्य मजबूत होगा। अब बात करते हैं स्वास्थ्य की। आपके स्वास्थ्य के बारे में अगर देखा जाए तो बुध अभी कुछ समय पहले नीच के चल रहे थे और राहु का अष्टम में होना, यह सब कुछ आप अगर एक उपाय कर लेते हैं तो आपके लिए काफी अच्छा होगा। और वह उपाय यह है कि आपको धनतेरस के दिन तेरह दीपक घर की दक्षिण दिशा में जरूर लगाने चाहिए। अगर हो सके तो खुद के लिए लगा लें। अगर आपको लगे कि हमारे परिवार में किसी की का स्वास्थ्य अच्छा नहीं चल रहा है तो आप उनके लिए भी लगा सकते हैं तेरह दीपक घर की दक्षिण दिशा में। जनरली हम दक्षिण दिशा में नहीं लगाते हैं, लेकिन इस वक्त धनतेरस के दिन दक्षिण दिशा में लगाएंगे, क्योंकि यह कुबेर, यह जो दिशा है वह यम की दिशा है और यम की दिशा दक्षिण होती है, इसी वजह से दक्षिण दिशा में लगाएंगे और उन्हें एक क्षमा प्रार्थना भी करेंगे कि अगर हमसे कोई गलती हो गई है तो उसके लिए हमें क्षमा कर दें। तो इस तरह से आप दीपावली महापर्व का पूरा पूरा फायदा उठा सकते हैं। उम्मीद करता हूं आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा। इसी तरह के वीडियो लेके हम हाजिर होते रहेंगे। आप अपने मित्रों को, रिश्तेदारों को इस चैनल के बारे में जरूर बताएं, जिससे वह भी हमसे जुड़ सकें और भारतीय ज्योतिष का फायदा उठा सकें। नमस्कार।